samsung phone को फुल reset kaise kare. हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu, अगर आपके पास भी सैमसंग का किसी भी मॉडल का फ़ोन है और आप जो है अपने यहाँ पे samsung phone को फुल reset करना चाहते हैं, फुल factory reset करना चाहते हैं, जिससे आपका जो भी फ़ोटो वीडियो जो भी फ़ोन में वायरस है वो सब का सब डिलीट हो जाए, तो आप किस तरीके से कर सकते हैं, इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में batane wala hu. तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो samsung phone को फुल reset करना काफ़ी आसान है। चलिए मैं आपको बताता हूं आप इसको फुल reset कैसे कर सकते हैं, क्या-क्या प्रोसेस होता है फुल reset करने से और इससे हमारा क्या-क्या डेटा डिलीट होगा। सबसे पहले आपको reset करने के लिए यहाँ पर क्या करना है, सेटिंग वाले ऑप्शन को ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का आपके सामने पेज शो हो जाता है। अब यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है, देखिए यहाँ पर आपको नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा जनरल मैनेजमेंट, आपको इस पर क्लिक करना है। जनरल मैनेजमेंट के बटन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज आएगा। नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे reset का बटन दिख जाएगा। अगर यहाँ पे ना मिले तो आप ऊपर स्क्रॉल कीजिए, यहाँ पे सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे सर्च कीजिए reset. इस तरीके से जो है आप यहाँ पर reset सर्च करेंगे, आपके सामने reset का सेटिंग आ जाएगा। तो बस आपको इसी reset वाले सेटिंग को जो है यहाँ पे चालू कर लेना है। तो हम इस पे जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक करते हैं, reset वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज आता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है। पहला ऑप्शन है reset ऑल सेटिंग। अगर आपके सेटिंग में कोई छेड़छाड़ हो चुका है, कोई गलती हो चुका है, जैसे कि किसी भी प्रकार का कोई भी जो है लॉक लग चुका है या फिर किसी भी प्रकार का कोई थीम चेंज हो चुका है, तो आप reset ऑल सेटिंग पे क्लिक करके आपके सेटिंग में जितना भी प्रॉब्लम रहेगा उसको reset कर सकते हैं। इससे आपका फ़ोटो वीडियो या फिर जो भी नंबर है नहीं डिलीट होगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आता है reset नेटवर्क सेटिंग। अगर आपका नेटवर्क नहीं चल रहा है, नेटवर्क काम नहीं कर रहा है, कॉल नहीं आ रहा है, डेटा नहीं ऑन हो रहा है, तो आप इस reset नेटवर्क सेटिंग पे क्लिक करके आप अपने नेटवर्क को reset कर सकते हैं। इससे भी आपका किसी भी प्रकार का फ़ोटो वीडियो नंबर जीमेल कुछ भी डिलीट नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद आता है यहाँ पे reset accessibility setting. Accessibility setting में क्या होता है कि अगर आपका टेल बैक चालू हो चुका है या फिर किसी भी प्रकार का कोई भी दिक्कत आ चुका है तो उसे भी आप reset कर सकते हैं। इसमें भी किसी भी प्रकार का फ़ोटो वीडियो डिलीट नहीं होगा। और लास्ट ऑप्शन है फैक्ट्री डाटा reset. इसमें क्या होता है ध्यान से देखिए, अगर आप फैक्ट्री डाटा reset करते हैं ना तो आपके फ़ोन का जितना भी फाइल होगा, जो भी फ़ोन नंबर होगा, ईमेल होगा, वो सब के सब डिलीट हो जाएगा। चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं, factory reset पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको सारा मेनू दे देगा।
जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है गूगल अकाउंट डिलीट होगा, सिस्टम ऐप डिलीट होगा, सेटिंग्स में जो भी आपने छेड़छाड़ किया था वो भी चेंज हो जाएगा, डाउनलोड ऐप्स भी डिलीट हो जाएगा और यहाँ पे music, picture, all data erase जो भी आपने यहाँ पे अलग से जो भी लगाया था वो भी डिलीट हो जाएगा। और इसी के साथ यहाँ पर एसडी कार्ड में जो भी आपका फ़ोटो वीडियो है वो भी डिलीट हो जाएगा। तो आप अपने फ़ोन में से जितना भी फ़ोटो वीडियो है अपने दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लें और अपना जो भी नंबर है उसे दूसरे फ़ोन में ले लें और इसी के साथ अपने फ़ोन में मेमोरी है वो भी निकाल दीजिए। इससे भी आपका मेमोरी का जो भी वीडियो फ़ोटो रहेगा वो डिलीट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे जो है आपको नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे में जितना भी ईमेल, फेसबुक अकाउंट जो भी चीज़ होगा वो सब के सब रीसेट हो जाएगा। अब यहाँ पे रीसेट करने के लिए आपको डायरेक्ट रीसेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपका फ़ोन जो है यहाँ पे रीसेट हो जाएगा। आपका स्क्रीन लॉक पूछेगा, आपको एंटर कर देना है। इस तरीके से samsung phone का जो है आप रीसेट कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।